तो दोस्तों आज हम एक ऐसी लड़की की जर्णी देखेंगे जो अपने प्रिंस को माउस से वापस इंसान बनाना चाहती है और इसमें उसकी मदद करती है एक नो सिख्या जादूगर तो चलिए शुरू करते हैं तो मूवी की शुरू में हमें एलक्स नाम के एक प्रिंस के बारे में बताया जाता है जिसे एक विच ने खांदानी दुश्मिनी के कारण माउस में बदल दिया और उसकी जगा एक फेक प्रिंस ओलाफ को बिठा दिया फिर एक दिन उनके राजे में एक एला नाम की लड़की और वो अपनी life power उसे दे कर वापस mouse बन जाता है तब से Ella और उसके friends कोई ऐसा तरीका ढून रही है जिससे वो Alex को फिर से इंसान बना सके ऐसे ये तिन crystal भागती हुई Ella के पास आती है और बताती है कि उसने श्राप को तोड़ने वाला spell ढून लिया है इसके लिए वो उने कुछ चीजे लाने को बोलती है जैसे black feather, rainbow egg और blue flower का stamin इन सब को मिला कर वो एक magical potion बनाती है लेकिन Alex पर इसका कोई असर नहीं होता और उल्टा वो उसे घायल कर देती है crystal समझ जाती है कि अभी वो एक perfect जादुगर नहीं बन पाई है और इसलिए उसके spell सच्चे से काम नहीं कर रहे तब ही उसकी नजर spell book के author पर पढ़ती है जिसका नाम डॉक्टर नोईटोल है और उने लगता है कि वो शायद उनकी मदद कर सकता है एला एलेक्स से वहीं palace में रुखने को कहती है और अपने दोस्तों के साथ उस author के घर पहुँच जाती है वो देखते हैं कि उसका घर magic से भरा हुआ है लेकिन बहुत बुलाने पर भी वो उनके सामने आने से मना कर देता है तब हैला उसे सारी बात बताती है और उसकी problem सुनकर वो उनसे मिलने को तयार हो जाता है वो देखते हैं कि ये डॉक्टर असल में एक tortoise है और उसे अपने knowledge पर बहुत ही घमंड है थोड़ा भाव खाने के बाद वो finally उन्हें एक clue देने को तयार हो जाता है और बताता है कि तुम्हारी मदद Lifestone नाम का एक jam ही कर सकता है जो समूंद्र पार्फोरस क्वीन के कैसल में रखा हुआ है लेकिन साथ ही वो उन्हें वोन भी करता है कि वहां तक पहुँचना बहुत मुश्किल है और अगर तुम क्वीन तक पहुँच भी गए तो वो तुम्हें Lifestone का भी नहीं देगी Crystal को लगता है कि वो बस उन्हें पेफकूब बना रहा है लेकिन एला उसे वहां तक मोशने में अपनी मदद करने को कहती है तब डोक्टर उन्हें बताता है कि मेरे बैक्यार में एक लाउड रहता है और अगर तुम उसे मना सको तो वो तुमें समूंदर के पार ले जा सकता है ये सुनकर वो सब उस लाउड से मिलने जाते हैं और जल्दी ही उसमें और क्लाउड में दोस्ती हो जाती है एला फाइनली उसे अपनी जर्मी के लिए तयार कर लेती है और ये देखकर क्रिस्टल उदास हो जाती है आगे हम उन सब को उस कैसल की और जाते वे देखते हैं और एला नोटिस करती है कि क्रिस्टल का मूर अचानक से खराब हो गया है। एला उससे इसका कारण पूछती है जिस पर क्रिस्टल बताती है कि शायद वो अपने ग्रूप के लिए एकदम यूजलेस है और यहां तक कि अपना मैचिक भी ठीक से नहीं यूज कर पाती। उसे लगता है कि वो कभी एक परफेक्ट जादूगर नहीं बन पाएगी और शायद अब उसे जादू करना छोड़ देना चाहिए। है कि यह पेड़ चलने में बहुत स्लो है लेकिन कोई और चारा ना होने के कारण उन्हें उसे ही फोलो करना पड़ता है। पेड़ की मदद से फाइनली वो उस कैसल तक पहुच जाते हैं और देखते हैं कि दो गार्स महां की पहरेदारी कर रहे हैं। क्रिस्टल अपने मौस फ्रेंड के साथ उनका ध्यान बढ़काती है और पीछे से एला उस कैसल के अंदर चली जाती है। वहाँ उसे फोरस क्वेन का रूम दिखाई देता है जिसमें कुछ हजीब सी स्टैचूस रखे हुए हैं। तब ही एक लैंप जिन्दा होकर उसके सामने आ जाता है और कहता है कि तुम शकल से मुझे एक चोर लग रही हो। वो एला से खुद को अपने साथ ले जाने को बोलता है और कहता है कि मैं रास्ते में तुम्हारे बहुत काम आऊंगा। देखते ही देखते वो दूसरे स्टैचूस भी एला से यही रिक्वेस्ट करने लगते हैं जिसमें एक जीनी और एक मैजिकल कार्पेट भी है। फिर एला कलती से एक मैजिकल पेंटिंग में चली जाती है और एक के बाद एक उसे वहाँ कई खतरों का सामना करना पड़ता है। तब ही उन्हें फोरस्क्वीन के आने की आवाज सुनाई देती है और एक लेडी एला को पेंटिंग से बहार निकाल देती है। लैम्प उसे जल्दी से एक अलमारी में चुपने को कहता है और तब ही क्वीन अपने रूम में आ जाती है। वो समझ जाती है कि यहाँ जरूर कुछ गड़बड हुई है और अपने मैजिक से एला को अलमारी से बाहर निकाल लेती है। वो एला से इस तरह यहाँ आने का कारण पूछती है और तब ही उसे ढूंटते हुए क्रिस्टर और वो माउस वहाँ आ जाते हैं। क्वीन को लगता है कि यह सब शायद यहाँ चोरी करने आए हैं और वो एक एक करके उन सब को कैद कर लेती है। तब एला उसे बताती है कि हम तो यहाँ उस लाइफस्टोन को लेने आए थे ताकि अपने फ्रेंड अलक्स की मदद करसकें। फोर्स्ट क्वीन उने समझाती है कि डेजर्ट क्वीन बहुत ही खतरनाक है और तुम लोग उसका मुकाबला नहीं कर पाओगे। लेकिन एला पीछे हटने को बिल्कुल तयार नहीं होती लेंप और बागी स्टैचूस भी क्वीन को उनका ओफर एक्सेप्ट करने को कहते हैं और कुछ सोच कर वो उनकी बात मानने को तयार हो जाती है फिर वो उन्हें आगे जाने के लिए एक मैप देती है और लेंप को एक कड़े में बदलकर एला के हाथ पर बान देती है ताकि वो उन सब पर नजर रख सके आगे का सीन डेजर्ट कैसल का है जहां ओलाफ इस सारे प्लैन की जानकारी डेजर्ट क्वीन को देता है लेकिन उसे लगता है कि वो बच्चे उसका कुछ नहीं बिगार पाएंगे ताब वो लाफ कहता है कि आपको अपनी आर्मी के लिए एक जादुगर की जरूरत थी और मैं क्रिस्टल को बहला कर आपके पास ला सकता हूँ बदले में आपको मेरा किंग्डम पाने में मेरी मदद करनी होगी और डेजर्ट क्वीन भी इसके लिए तयार हो जाती है इधर आगे बढ़ते हुए एला को एक शोटकट नजर आता है लेकिन क्रिस्टल को लगता है कि उन्हें इस रास्ते पर आगे नहीं जाना चाहिए वो अपने मैजिक से इधर उधर खत्रा ढूनने लगती है लेकिन एला उसे समझाती है कि तुम बेवजा ही ओवर्येक्ट कर रही हो और हर जगा मैजिक यूस करने के कोई जरूरत नहीं है इस बात को लेकर उन दोनों में बहस हो जाती है और क्रिस्टल गुस्से में उन्हें छोड़कर चली जाती है यही हम अलाफ को देखते हैं जो छुपकर उन पर नजर रख रहा था और वो क्रिस्टल से मिलने उसके पीछे जाता है आगे एला और उसके सात्यों को एक हट दिखाई देती है जिसमें धेर सारा खाना रखा हुआ है तब ही एक पिंजरा एला को कैद कर लेता है और पता चलता है कि यह एक शेतान बिल्ली का घर है वो वोल्टर को पकड़ कर खाने की कोशिश करती है लेकिन देखती है कि वोल्टर को उसकी बनाई डिशिस बहुत पसंद आई है यह देखकर उसे बहुत खुशी होती है क्यूंकि वो हमेशा से एक शेप बनना चाहती थी लेकिन कोई भी उसकी डिशिस को पसंद नहीं करता था एला को ये सुनकर क्रिस्टल का ध्यान आता है और वो सोचती है कि ना जाने वो किस हाल में होगी उधर उलाफ क्रिस्टल से मिलने आता है और उसे बताता है कि तुमारे दोस्तों को तुमारे स्किल्स की कोई कदर नहीं है और अकर तुम डेजर्ट क्वीन के साथ मिल जाओ तो वो तुमें एक पावरफुल जादुगर बना देगी क्रिस्टल भी उसकी चलाकी को नहीं समझ पाती और डेजर्ट क्वीन का साथ देने को तयार हो जाती है इधर एला और मौसीस का सामने एक बेर से होता है और इससे पहले कि वो उन्हें चोट पहुचा पाए एला उसे अपने यहां आने का कारण बताती है बेर उसका दोस्तों के लिए प्यार देखकर बहुत इंप्रेस होता है और कहता है कि मैं तुम्हें यहां से सही सलामत जाने दूँगा लेकिन पहले तुम्हें मेरे लिए एक लैटर पढ़ना होगा पता चलता है कि यह लैटर उसके भाई ने उसे लिखा था और वो वोल्टर और मैनी के साथ उसे ढूनने निकल जाती है और लाव भी डेजर्ट में उन्हें देख लेता है और क्रिस्टल की मदद से वो उन तीनों को एक स्पेल में कैथ कर लेते है एलाव भी क्रिस्टल को उसके साथ देखकर बहुत हैरान होती है और उसे समझाती है कि तुमें इस आदमी पर विश्वास नहीं करना चाहिए लेकिन क्रिस्टल पर इन बातों का कोई असर नहीं होता और वो उन्हें धोके बाज और सेल्फिश बताती है और लाफ भी आग में गी डालने का काम करता है और कहता है कि अब तुमारी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता और जल्दी ही क्रिस्टल एक पावरफुल जादूगर बन जाएगी एला एक बर फिर उससे माफी मांगती है और कहती है कि तुमारे भी ना हम यहां तक कभी नहीं पहुंसकते थे और तुम अभी भी हमारी टीम का एक एहम इससा हो यह उनकर क्रिस्टल को अपनी गल्दी का एशास हो जाता है और अपने दोस्तों को आज़द करके वो अलाफ को इस पैल में कैद कर लेती है आगे वो एक लंबा रस्ता टैकर के उस कैसल तक आते है जिस तक जाने के लिए उन्हें एक ब्रीज क्रोस करना होगा लेकिन जैसे ही वो उसके सेंटर में आते हैं वो ब्रीज टूटने लगता है और ये लोग बड़ी मुश्किलों से बचते हुए दूसरी तरफ आते हैं फिर कुछ बबल्स उन्हें उठा कर उपर पैलेस में ले जाते हैं और यहां उनका सामना उस डैसर्ट क्वीन से होता है वो उन्हें बताती है कि लाइफ स्टोन से मैं अपने डैसर्ट को हरा भरा करना चाहती हूँ और यही मेरी डैस्टिनी है एला उससे किसी और तरीके के बारे में पूछती है जिस पर क्वीन कहती है कि मुझे अपने काम के लिए एक जादूगर की जरूरत है और अगर क्रिस्टल यहां रहने को तयार हो जाए तो मैं तुम्हें वो लाइफ स्टोन यूज करने के लिए दे सकती हूँ क्रिस्टल उसकी बात मानने को तयार हो जाती है और एला को समझाती है कि इससे वो एलेक्स को फिर से इनसान बना सकती है और डेजर्ट क्वीन की मदद से उसका बड़ा जादूगर बनने का सपना भी पूरा हो जाएगा फिर डैजर्ट क्वीन उसके हाथ में वो लाइफ स्टोन देती है लेकिन पता चलता है कि ये सब उसका एक प्लैन था और उसने क्रिस्टल को अपने स्पेल में बांध लिया है उसे कंट्रोल करके वो एला को पहाड़ी से नीचे गिरा देती है और क्रिस्टल को अपने साथ कै केसल की और चड़ने लगती है उधर डैसर्ट कुईन क्रिस्टल से एक बार फिर सोचने को कहती है और बताती है कि मैं तुमारा परफेक्ट जादूगर बनने का सबना पूरा कर सकते हूं लेकिन क्रिस्टल ऐसा करने से मना कर देती है तब ही एला और उसके माउस वहां आते है और क्रिस्टल भी स्पेल तूटने से आजाद हो जाती है और वो सब कैसल से बाहर आ जाते है डैसर्ट क्रिस्टल गुस्से में उन पर अटेक करती है जिसके लगती ही क्रिस्टल एक डॉल में बदल जाती है एला को ये देखकर बहुत दुख होता है और वो डैसर्ट क्रिस से इसका बदला लेने की सोचती है डेजर्ट क्विन उस पर भी अपना स्पेल यूज करने की कोशिश करती है लेकिन ऐन टाइम पर वहां फोरेस्ट क्विन आ जाती है फोरेस्ट क्विन ऐला से वो लाइफ स्टॉन लाने को कहती है क्यूंकि उसके बीना वो डेजर्ट कुईन का मुकाबला नहीं कर पाएगी और ये सुनकर एला तुरंतु से डूनने निकल जाती है पता चलता है कि वो लाइफ स्टोन मैनी के पास है लेकिन तब ही उनके सामने ओलाफ आ जाता है वो उनसे स्टोन चिनने के कोशिश करता है लेकिन एला वहाँ आकर उस स्टोन को पकड़ लेती है तब ही वो माउस ओलाफ पर एटेक कर देते है और इसी हडबड़ी में उनके सासा तैला भी पहाड़ी से नीचे गिरने लगती है लेकिन इससे पहले कि वो लोग नीचे जमीन से टक्राएं क्लाउट वहाँ आकर उन्हें बचा लेता है और बताता है कि डॉक्टर ने उसे उनकी मदद करने भेजा है फिर वो उड़ते हुए वापस कैसल की ओर आते है और देखते हैं कि डेजर्ट क्वीन ने फोरेस्ट क्वीन को ट्रैप कर लिया है एला किसी तरह पचते वे उस्टोन को फोरेस्ट क्वीन के ओर उचालती है लेकिन वो देखते हैं कि डेजर्ट क्वीन भी उसे पकड़ने आ रही है तबी Forest Queen एला के हाथ में बंदी उस लैंब को एक्टिवेट करती है और उसकी रोशनी Desert Queen को चका चोंद कर देती है Lifestone भी finally Forest Queen की छड़ी तक पहुँच जाता है और वो Desert Queen को उड़ा कर दूर फैंक देती है आगे हम उन सबी को Forest Castle में देखते हैं जहां Queen उने बताती है कि वो एलेक्स और Crystal में से किसी एक को ही ठीक कर सकते है तब एलेक्स उससे Crystal को जिन्दा करने को कहता है क्योंकि उसकी यहालत उसी की वज़ा से हुई है और एला को भी उसकी बात माननी पड़ती है फिर Queen Stone की पावर से Crystal को ठीक कर देती है और हम देखते हैं कि वो इस बारे एक नए रूप में है Crystal Relics को माउस के रूप में देखकर बहुत हैरान होती है और तब Forest Queen उसे सारी बात बताती है और यह सुनकर Crystal को बहुत दुख होता है आगे Queen उसे बताती है कि Lifestone ने तुमारी Magical Power को बढ़ा दिया है जिससे तुम भी एक परफेक्ट जादूगर बन चुकी हो और अब तुम फिर से अपना पहले वाला स्पेल ट्राए कर सकती हो Crystal भी यह सुनकर खुश हो जाती है और अपने दोस्तों से स्पेल की चीजों को फिर से इकठा करने को बोलती है Finally उसके स्पेल से Alex फिर से इंसान बन जाता है और इसी के साथ हमारी यह मूवी भी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको यह मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले Thank you